नमस्ते, आपका नाम क्या है? Mary. अच्छा मेरे. आपके साथ कई आया है? Yes. ओके, तो अभे आपका बच्चे कितना इनका होगिया? दो दिनका. आप में सनपान देना शुरू किया? आप अच्छा, एक दिन में आप कितने बार दे रहो? दो तीम बार दे लो आप हमेशे याद रखे कि बच्चे को हर दो गुंटे में स्तंपान देना होता है तो आपको इस संपान कैसे पेना है वो नर्स बताईगी आपको तो पता ज़िए अब इसके पहले अब का पैला बच्छ है तो आपको ब्रेस्पीडिंग के बार में जाना दो ठीकम के अब एविए कि तो ब्रेस्पीडिह डों इसके पार अपने दोने ब्रेस्ट बार में तो वह पार से पाता है पार इसमें आपको सिखाओगी कि कैसे इंप्रेस एले आइजिन रेक्पमेंटिंगी तो पहले मैंने कॉटन दिया है उसे पानी से आपको साफ करना तो एक स्टोप पहले पूरा आपको पूरा निपल की अर्योजा पूरा साफ करना आइसं ऐसे आपको दोनों सान का आपको प्रखें हेरा तो आपको पिय लेकर अडिशनल की येना न oraz पहले की 6 महिने particular तो ज्यादध हे हीdir आपको stirred the breast milk वहसा है ।को आप आपको बेबी के position में बताना साथ। आपको बेबी को आपकड़ेशग धिए कर दें। प्रल्क्त भी की ठील करने महा है। पूरा कवर करना चाहिए निपल आयोला पूरा कवर करना चाहिए यह आप देख सकते हैं आयोला तो यह पूरा उसका माउट कवर करना चाहिए और उसका चीन जो है हमारे ब्रेस किया आयोला पूरा टच करना चाहिए तो आपको यह ध्यान लगना यह बेबी का बेबी का और जब भी आप ब्रेस्ट पीडिंग करो आपको यह ध्यान रखना है कि आपको हमेशा हाइड रहना बहुत जादा फ्लुइड्स पीए, पानी पीए, दूद पीए, तो अच्छे से खाना पीओ, खाना खाऊ और पानी पीओ अच्छे से ताकि ब्रेस्ट पीडिंग का में च इससा प्रोड़क्शन अक्जे से दी ध्यान रखे कि गाड़ाद दूँजो होता है वो बेबी को मुल रहे के नी, और वो पीना बहत जरूररी है, तो वह आप उसके पास आपको अच्छे पास ऑक को अच्छे, गाड़ाद को होता है, सबसे पहला जो दूद निकलता है तो अब बताना चाहूंगी कि बच्चा कब चब भी रोए तो आपको इसके demand की हिसाब से आपको breastfeeding देनाची एगा मैं कैसे पुटेसिए ना बेगी को फील करने को आपको इसे पता चलेगा उसे पहले आपको diaper चल करना पड़ेगा कितनी बार फिल हुआ है आप हर ताइम प्रोलते पर यह नी कर सकते कि उसे ब्मोग लग लग लिए अगर बेबी ऐसे अपना हाथ मोग के और लिक्या रहा है तो उस रिज़ाब से आपको पता चलेगा कि बेबी को ब्मोग लग लिए तो उसी साफ साब को देना है हर 2-3 कंग लिए तो सबसे पहले पहले एक breast में, दस मिनिट तक आपको देखना है कि वो बेबी सब कर रही है, एक मिनिट दस मिनिट तक तो उस अच्छे से पूरा नहीं ब्रेस्ट में देने के बाद, दूसरे और भी आपको ऐसे ही, ऐसे ही आपको दूसरे और ब्रेस्ट मेरी देला ची तर आप 10 मिनिट तक अच्छे से देला ची अब उसके बाद आपको यह थान गठना है कि बेबी अच्छे से पिया है कि या कैसे जात व नीरा है, यह सब आपके देखना है, पोजिशन बेबी का पोजिशन देखना है, अगर बेबी सख नहीं कर पार रहा है तो उसका प्लांटर सर्पिस जो है, प्लांटर सर्पिस देखना यहां इक बर आपके पैर इसे हलल एक रहा है, इसे क्या होगा, बेबी थुड़ सी आक्टे हो जाएगा और अच्छे से सफ करेगा, अपस नहीं कि दुत रहा है जिसको दरद हुगा, इसाप ऐसे क्या होगा, तो उसे बेबी और अच्छे से सब तो यह फाप को बदाया है हमाओ, नीट प्रेसपर फिल केसेते करेऊ किसा गेगा, तयों को फिल करना के बाद को फील करवाने के बाद दोनो ब्रेस्ट करने है टीक है उसके लोग उसके बाद इसे ब्युक्त कर रखें आतफ के बरुपिन है कीया? ऐसे ऐसे एसे उसके पीछे बर्पिंग आना है तो क्या है? बर्पिंग जो बहुत IMPORTANT है उससे GYAS निकल जाता है और जो बेबी ने दुथ पिया है वो अच्छे से STOMAK चक जाता है और GYAS जो इसके निकल जाता है तो आपको ऐसे TAK करना रही है तो आप पेंट के रहाँ ऐसे रखे ऐसे रखे भी आप बर्बिंग दे सकते हैं तो यह सब आपको जो ध्यान बखा है बेदी के प्रेस्ट फीरिंग के बारे हैं मुझे बहुत फारे पोईंस दे रहा, मुझे बहुत अच्छे से नियाने से यह करना इसने हमेशे है रखें कि स्ताइपान देते वद उसको करें पोजीशन में रखें उसके इलावा इसको हर दोतीन गंटे के लिए क्योंकि यह जो इसने हैं बच्चे को रोगों सो लटने की मदद करें आप इसने हैं